नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एज लाइटिंग एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज़, अगर आप भी जानना चाहते हो कि एज लाइटिंग एप्लीकेशन है क्या और इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइज़, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर में आके आपको edge lighting border light application को सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको क्या करना होगा, इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, Edge Lighting ऑप्शन और उसके बाद मैजिकल लाइव वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप जो Edge Lighting कौन सी है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप बॉर्डर देख सकते हो, साइड में ये जो बॉर्डर चल रही है, यहाँ पर अलग अलग कलर की जो है बॉर्डर यहाँ पर जो है चल रही है। ये वाली जो Edge Lighting है इसे ऑन कर लेंगे तो ये जो वॉलपेपर सेट हो जाएगा अपनी मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर इस तरह से जो लाइट वो जलने वाली है। तो गाइज़, यहाँ पर अगर आपको कलर सेट करना है तो यहाँ पर देख सकते हो अलग अलग कलर्स भी मिल जाएंगे। टू कलर्स है, थ्री कलर्स है, फोर कलर्स है, यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जो भी कलर्स आपको सेट करने हैं वो कलर्स भी यहाँ पर आप सेट कर सकते हो। उसके बाद सेट बैकग्राउंड इमेज का ऑप्शन है, यहाँ से इसे इनेबल करने के बाद यहाँ से कोई भी अगर आपको बैकग्राउंड सेट करना है तो वो भी कर सकते हो और अपनी गैलरी से कोई बैकग्राउंड सेलेक्ट करना लेना है तो वो भी आप, आप जो यहाँ पर ले सकते हो। उसके बाद इस तरह से यहाँ पर आप जो अलग अलग यहाँ पर प्रीसेट यूज़ करना चाहते हो तो वो भी इसके अंदर जो आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर इसकी जो बॉर्डर है वो कम ज़्यादा आप करना चाहते हो, फास्ट यहाँ पर इसकी स्पीड जो है वो एनिमेशन की स्पीड जो है कम ज़्यादा करना चाहते हो तो कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से बॉर्डर की साइज़ है उसे कम ज़्यादा करना है तो वो भी यहाँ पर आप जो है कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर border size on lock screen तो वो भी यहाँ पर आप सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर इसके जो बटन है वो भी चेंज कर सकते हो। टॉप रिड्यूस का ऑप्शन है, उसके बाद इनेबल नॉच का ऑप्शन है, नॉच अगर आपको इनेबल करनी है तो वो भी यहाँ पर आपसे यहाँ से जो है इनेबल कर सकते हो। इस तरह से नॉच आ जाएगी, अगर नॉच नहीं रखनी है तो यहाँ से इसे ऑफ कर लेना है। उसके बाद नॉच हाइट है, उसके बाद यहाँ पर अलग अलग ऑप्शंस यहाँ पर आपको यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। उसके बाद देखते हो यहाँ पर बॉर्डर टाइप है, बॉर्डर टाइप यूज़ करनी है तो वो भी यहाँ से अलग अलग जो यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर ये वाला ऑप्शन इनेबल करने के बाद इन सभी फीचर्स को आप यूज़ कर पाएंगे। अब गाइस यहाँ पर देखते हो मैजिकल लाइव वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अलग अलग यहाँ पर बॉर्डर लाइट देखने को मिल जाएंगे। तो एग्जाम्पल के लिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये किस तरह से मैजिकल लाइव वाली जो यहाँ पर थीम है वो कैसे यूज़ करेगी मैं आपको बता देता हूँ। तो देख सकते हो कुछ इस तरह से आपके वॉलपेपर के अंदर ये अप्लाई हो जाएगी, जो थीम है मैजिकल बॉर्डर सर्विस जो यहाँ पर ये अप्लाई हो जाएगी। जैसे यहाँ पर हम सेट वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ये अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद हमारे फ़ोन में कुछ इस तरह से ये अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से हम बैक आएंगे, यहाँ से जो भी अगर आपको कुछ मैजिकल लाइफ वाली जो थीम है वो लगानी है तो यहाँ पर बहुत सारी थीम मिल जाएगी, वो यहाँ से आप जो है लगा सकते हो। तो चलिए Edge Lighting के ऊपर हम क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ पर इनेबल वॉलपेपर वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो सेट वॉलपेपर के ऊपर हम क्लिक करते हैं। तो होम स्क्रीन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे यहाँ पर होम स्क्रीन के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से अगर बैकग्राउंड चेंज करना है तो बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हो।
और उसके बाद यहाँ पर जो भी ऑप्शंस यूज़ करना आप यूज़ कर सकते हो। मतलब गाइस अभी जो फिलहाल हमारी जो थीम है वो यहाँ से इनेबल हो चुकी है। तो यहाँ से हम बैक आएंगे, बैक आने के बाद देख तो यहाँ से ये जो बॉर्डर है ये हमारे फ़ोन के अंदर अप्लाई हो चुकी है। तो इस तरह से गाइज इस बॉर्डर को आप अप्लाई कर सकते हो और मैजिकल लाइव थीम को अप्लाई करना है तो इसी तरीके से यहाँ पर आप मैजिकल लाइव थीम को भी अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि Edge Lighting एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।